Hello everyone, आप तपेका सवागत भूमिन टाइक के fresh and exciting video में तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगो ऐसे differences बताऊँगा जो कि आप लोगो एसे differences बताऊँगा जो कि आप लोगो MI A1 में मिलता नहीं था लेकिन MI A2 में जो ही देखने मिल जाता है तो कुछ ऐसे difference जो कि आप लोगो इस दोनों फोन में जो देखने मिलते है तो इस वीडियो को प्रेंट तक देखना मद बूलेगा तो अगर आपको वीडियो अचा लगे तो ज़र से वीडियो को लाइक को शेये करना मद बूलना और आप खुदी जो ही decision ले लिजे कि कौनसा phone आप लोग के लिए better है कौनसे specifications आप लोगो ज़्यादा अच्छी performance जो ही दे सकती है तो आज सबसे पहले हम बात करते हैं display के बारे में तो MI A1 में आप लोगो मिल जाता है 5.5 inches का full HD display not full HD plus display only full HD display और इसमें आप लोगो 16.9 aspect ratio का display मिलता है जो कि एक old ratio है काफी odd design लगती है अभी because अभी जो ही 18.9 aspect ratio का आप लोगो display जो ही देखने मिल जाते है जो कि आप लोगो मिलता है MI A2 में और MI A2 में आप लोगो मिल जाता है 5.99 inches का full HD plus display with 18.9 aspect ratio का display जो कि काफी अच्छा trending और cool लगता है मेरे साथ से MI A2 की display जो है better है compared to MI A1 और अगर processor की बात करें तो MI A1 में आप लोगो मिलता है Snapdragon 625 का processor लेकिन MI A2 में आप लोगो मिल जाता है Snapdragon 660 का processor जो कि अगर दो लोगो compare किया जाए तो definitely MI A2 का जो processor है Snapdragon 660 वो better है compared to 625 because एक upgraded version is 625 का so मेरे हिसाथ से Snapdragon 660 आप लोग को better performance दे सकता है compared to Snapdragon 625 और अगर storage की बात करें तो MI A1 में आप लोगो सिफ एक ही variant जो ही देखने मिलता था जो कि है 4GB RAM प्लस 64GB internal storage वहाँ पर आप लोग 128GB तक अब जो है expand कर सकते हैं Micro SD card लगा कर लेकिन MI A2 में आप लोगों जो ही दो देखने मिलने वाले हैं जो कि है 4GB RAM प्लस 64GB internal storage और सथ में 6GB RAM और 64GB internal storage और दोनों की pricing जो है 15 या 16,000 रुपीज से start होने वाली है ऐसे कुछ जो है expectations है सारी information आप लोग को एट तोगस्त को जो ही देखने मिल जाएगी बिकॉस एट तोगस्त को इंडिया में जो ही launch होने वाला है MI A2 और pricing भी तभी जो ही आप लोगो पता चलीगी और अकर battery के बात करें तो MI A1 में आप लोगो 3000 mAh की battery मिलती थी 3080 mAh की लेकिन MI A2 में आप लोगो मिलता है 3000 mAh की battery दोनों में आप लोगो battery wise जादा कोई difference जो देखने नहीं मिलेगा because 3080 mAh की आप लोगो बैटरी मिलती थी Snapdragon 625 के साथ में 625 काफी अच्छा processor है काफी battery efficient भी processor है लेकिन Snapdragon 660 के साथ आप लोगो 3000 mAh की battery देखने मिलती है जो की काफी अच्छा powerful है और यह भी power efficient processor आप लोगो देखने मिलता है so मेरे हिसाब से battery wise आप लोगो कोई भी difference जो देखने नहीं मिलेगा almost जो जो सिमिलर हो सकता है so अभी बात करतें camera के बारे में camera में जो MI-A1 है उसमें आप लोगो मिलता था dual 12 12 12 MP आप लोगो camera देखने मिलता था rear side में और front facing camera की बात करें तो उसमें आप लोगो मिलता था 5 MP लेकिन जो MI-A2 है इसमें आप लोगो 12 20 MP का camera देखने मिल जाता है so definitely camera wise to MI-A2 कासी कमाल होने वाला है MI-A1 से so मेरे हिसाब से MI-A2 आप लोगो के लिए perfect phone अगर आपको ये phone अगर purchase करना हो अगर आपका budget 15-16,000 रुपीज सक हो तो ये phone आप लोगो definitely जो है purchase करना चाहिए 8 तोगश को ये phone जो इंडिया में launch होने वाला है और आगे के details मैं आप लोगो एट तोगश को जो ये दे दूँगा so तक तक के लिए stay tune करें stay tune करने के लिए channel को subscribe करें और सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब भी करें तक ही काफी सारे लोगों को ये information जो है मिलते रहे so ये ही ताच का वीडियो I hope के आप कोई वीडियो अचा लगाओ ज़रूँ अगर आप कोई वीडियो अचा लगाओ तो ज़रूँ इस वीडियो को लाइक हो शेह गरना मत बूलना और चैनल में इंट्रेस्ट रहूँ तो सब्सक्राइब बेड़ें पे क्लिक कर दीजे सब्सक्राइब नुटिफिकेशन पर लाइकन को भी दबाए तक नुटिफिकेशन आप लोगों हमेश मिलते रहे तब तक के लिए सीव टूमारो इन अनुदर एपिसोड बाए